Hi friends, welcome back to another quick tutorial. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने फ़ोन का सारा कॉन्टैक्ट्स किसी PDF में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें PDF में कन्वर्ट करने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी, तो वो उसे मैं बता दूंगा वीडियो के लास्ट में कहाँ से उसे डाउनलोड करना है। तो चलिए पहले देखते हैं कि कैसे इसे करते हैं। तो जैसे ही मैंने एप्लीकेशन को खोला, ये सिंपल सा इंटरफेस है इसका, आप देख सकते हैं। ये ऑनलाइन ऑफलाइन इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका इंटरनेट ऑन है या ऑफ़ है, ये बिल्कुल ऑफलाइन एप्लीकेशन है। अगर आपका इंटरनेट बंद भी रहेगा तब भी ये काम करेगा। जैसे कि मैं इंटरनेट बंद कर देता हूँ अभी, ठीक है, और मैंने बंद कर दिया। अब इसे मैं दोबारा से बंद करके इसे चलाता हूँ तो ये फिर भी प्रॉपर काम करेगा, ठीक है। ये रेटिंग के लिए कह रहा है, मैं इसे लेटर करता हूँ। तो यहाँ पे एक है X M L backup and restore, S M S और कॉल लॉग को हम रीस्टोर और बैकअप भी ले सकते हैं। इसे मैं किसी और वीडियो में कवर करूँगा, ठीक है, क्योंकि अभी आपने जो भी सर्च किया होगा कि कॉन्टैक्ट को कैसे हम कन्वर्ट करते हैं PDF में, तो उसके लिए है यहाँ पे। तो इसके थ्रू हम क्या-क्या कर सकते हैं, एसएमएस का भी हम PDF बना सकते हैं, कॉल लॉग्स का भी PDF बना सकते हैं, कॉन्टैक्ट का भी, एसएमएस स्टैटिक्स का भी और कॉल लॉग स्टैटिक्स का भी, ठीक है। तो मैं अभी बताऊंगा आपको कॉन्टैक्ट का करने के लिए आप एसएमएस कॉल लॉग इसे आप ट्राई करके देख सकते हैं, ठीक है। तो क्लिक टू कंटिन्यू मैं करता हूँ इसे। अब यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ गया किस चीज़ का PDF का बैकअप चाहिए आपको, तो मैं चाहता हूँ कि कॉन्टैक्ट्स का, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आ रहा है नेम, नंबर, और यहाँ पे एक और है ईमेल एड्रेस भी, ठीक है। तो ईमेल एड्रेस एक्चुअली किस कभी-कभी हमारे पास ऑप्शन आता है कि आप ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं कॉन्टैक्ट में, लेकिन शायद ही कोई डालता होगा। बाकी नंबर और नेम तो सभी में रहता ही रहता है, ठीक है। तो ये सबको हम टिक कर देते हैं, ये दोनों को ध्यान रखना, टिक रखना है। और यहाँ पे फाइल नेम क्या रहेगा उसके बारे में आपको लिखना है, तो मैं इसमें लिख देता हूँ डेटा, डेटा कॉन यानी कि कॉन्टैक्ट, ठीक है, कॉन्ट लिख देता हूँ, डेटा कॉन्ट। अब इसे हम जो है इस बटन पे क्लिक करते हैं, ठीक है, एक्सपोर्ट टू PDF पे। अब यहाँ पे प्लीज़ वेट, थोड़ा सा समय लगाएगा ये, और ये हमें बहुत ही बढ़िया फॉर्मेट में एक PDF बना के दे देगा, जिसकी मद-, जिसे हम कभी भी प्रिंट आउट निकाल के हम रख सकते हैं। कभी फ्यूचर में अगर हमारा मोबाइल बंद हो या कभी कुछ या कॉन्टैक्ट ही लॉस हो गया हो, तो उस केस में हम जो है अपना सारा डेटा वहाँ से देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही हमारा कन्वर्ट हुआ, यहाँ पे पूरा हमारा डेटा आ गया है, ठीक है। ये प्रिंटेबल फॉर्मेट में है, आप इसे प्रिंट भी निकाल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो एप्लीकेशन के अंदर ही खुला है और ये डेटा हमारा जो है इस लोकेशन पे सेव हुआ है। तो आप देख सकते हैं फाइल पाथ यहाँ पे है। तो यहाँ से मैं एग्जिट होता हूँ और वो लोकेशन भी दिखा देता हूँ कहाँ पे हमारा ये सेव हुआ है। तो उसके लिए आपको फाइल मैनेजर में आना होगा।
फाइल मैनेजर आ गया। यहाँ पे फ़ोन स्टोरेज में आना होगा आपको और यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं जो एप्लीकेशन का नाम है उस नाम से यहाँ पे एक हमारा फोल्डर बना हुआ होगा। ये रहा ई टू PDF, ठीक है, बैकअप एंड रिस्टोर। इस पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं इस नाम से हमने बनाया था डेटा काउंट। इस पर क्लिक करेंगे, फिर से हमारा ये वही PDF फाइल खुल गया। अब आप इसे कहीं भी शेयर कर सकते हैं, गूगल ड्राइव पे सेव कर सकते हैं, किसी को आप सेंड कर सकते हैं, ये प्रिंट ले सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब चलिए मैं दिखाता हूँ आपको किसे आपको डाउनलोड कहाँ से करना है। तो डाउनलोड के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और ये आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे कहाँ गया, ये रहा, यहाँ पे है ई टू PDF. इसकी रेटिंग वगैरह भी सब चीज़ बढ़िया है, मतलब एप्लीकेशन में कोई किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। तो नेट मेरा बंद है, मैं इसे ऑन कर लेता हूँ, ट्राई अगेन, ठीक है। तो लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसे और आगे चल के मैं बताऊंगा आपको इसका जो एक्सएमएल बैकअप रिस्टोर है उसका भी पूरा प्रोसेस बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो ये मुझे काफ़ी हेल्पफुल एप्लीकेशन लगा, इसलिए मैंने इसका रिव्यू किया और आपको इसके बारे में बताया। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Good bye.